हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग देखेंगे कि किसी भी गिवन ग्रामर की एम्बिगिटी को कैसे चेक किया जाता है। मतलब कि अगर आपको क्वेश्चन में एक ग्रामर दिया हुआ है तो हम कैसे चेक करेंगे कि वो ग्रामर आपका एम्बिगुअस है या नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपको कोई ग्रामर दिया हुआ है तो उससे कौन-कौन सी स्ट्रिंग जनरेट होगी। सबसे छोटी स्ट्रिंग लेके आप इसको प्रूव कर सकते हैं कि ग्रामर एम्बिगुअस है, या मतलब बेसिक चीज़ ये है कि आपको ये आना चाहिए कि अ, ये ग्रामर आपकी कौन-कौन सी स्ट्रिंग जनरेट करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मान लीजिए मैं एक स्ट्रिंग लेके चल रही हूँ कि ये जो ग्रामर है ये आपके एक स्ट्रिंग जनरेट करता है ए बी बी और ए। अगर आपको इसका आइडिया नहीं है कि ये कैसे काम करता है तो मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में आप कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको समझा दूँगी, ठीक है। अब आपने एक स्ट्रिंग ले ली, इस क्वेश्चन में आपको एक स्ट्रिंग अज्यूम करना पड़ेगा। अब हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि क्या इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग के लिए हम दो डिफरेंट पार्स ट्री जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए पार्स ट्री कैसे जनरेट किया जाएगा, आइए देखते हैं। हमको अल्टीमेटली ये स्ट्रिंग जनरेट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मान लीजिए एक, एक स्ट्रिंग हम बनाते हैं। सबसे पहले हमने एस लिया, एस से देखिए हम एस एस पे जा रहे हैं, ठीक है। तो एस से हम आए एस एस, ठीक। उसके बाद सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, ए। तो पहला वाला जो एस है उसको हमने ए से टर्मिनेट किया क्योंकि एस आपका ए जनरेट कर रहा है। और जो दूसरा वाला एस है उसको फिर से हम किससे रिप्लेस करें, एस एस से, पहला वाला जो स्टेटमेंट है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर इसके बाद दूसरा आपका दूसरे नंबर पे क्या है, बी। तो दूसरे वाला ये वाला जो एस है इसको हम किससे रिप्लेस कर दें, बी से। और इसको फिर से हम किससे करें, एस और एस। और ये वाले एस से हमें क्या निकालना है, एस से, क्योंकि ए भी जनरेट हो रहा है बी भी जनरेट हो रहा है, तो यहाँ से हम ले लें बी और यहाँ से ले लें ए, ठीक। तो ये एक स्ट्रिंग हमारी, मतलब ये एक पार्स ट्री हमारा बनके तैयार हो गया, ठीक है। अब दूसरे एंड से देखना है क्या ये वाली स्ट्रिंग किसी अलग तरीके के पार्स ट्री से जनरेट हो सकती है, तो बिल्कुल हो सकती है। आइए उसको भी देख लेते हैं। तो, अ, थोड़ा सा स्पेस लेते हैं, अ, इसको साइड में रखते हैं। ए बी बी ए हमें लेके चलना है, राइट। तो ए बी बी ए, क्योंकि हमें स्पेस चाहिए होगा इसलिए हम इसको खाली कर ले रहे हैं। तो चलिए देखते हैं अगला वाला क्या होगा, एस। तो स्टार्ट यहीं से होगा क्योंकि सबसे पहले अगर आपको जैसे डायरेक्ट आप ए और बी से भी टर्मिनेट कर सकते हैं, है ना, तो आपको ए और बी तो चेक करना नहीं है, दोनों अलग-अलग हैं। तो सबसे पहले मान लो एस लिया, अब दूसरे वाले एस से हम क्या करें, दूसरे वाले एस से हम बी जनरेट कर लें क्योंकि स्ट्रिंग हमारी सॉरी ए, ए से जनरेट हो रही है, सॉरी। तो दूसरे वाले एस से हम सबसे पहले ए जनरेट कर लें, तो यहाँ से ए मिल गया। अब फिर जो कहानी हमने यहाँ पे इस वाले पोर्शन में की थी वो हम इधर कर लेंगे। तो फिर से हम क्या करेंगे, एस एस, ठीक है। इस वाले एस से हम क्या जनरेट कर लें, ए जनरेट कर लें, राइट। तो ये हो गया हमारा ए, और दूसरे वाले एस से फिर से हम एस एस जनरेट कर लेंगे और यहाँ से हम ले लेंगे, अगला हमें क्या चाहिए, बी और फिर से क्या चाहिए, बी, ठीक है। तो अब देखिए ए बी बी ए ये हमारा इससे भी जनरेट हो रहा है और ए बी बी ए हमारा ये वाले पार्स ट्री से भी जनरेट हो रहा है। आई होप क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। मेरे पास थोड़ा सा मेरा जो स्टाइलिश है जिससे मैं लिखती हूँ वो पेन नहीं चल रहा है, जिस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, मुझे फिंगर से लिखना पड़ रहा है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा कि कैसे स्ट्रिंग जनरेट करें, ठीक है। एक और क्वेश्चन लेंगे जिसमें छोटी सी स्ट्रिंग लेंगे, राइट। तो ये है तरीका, क्योंकि अब क्योंकि हम एक सिंगल ग्रामर, एक स्ट्रिंग के लिए, इस ग्रामर की एक स्ट्रिंग के लिए ए बी बी ए के लिए हम two different parse tree generate कर पा रहे हैं, इस वजह से हम क्या कहेंगे कि ये जो ये आपका ग्रामर है ये कैसी है, एम्बिगुअस है। तो ये आंसर क्या है, Grammar Is Ambiguous, ठीक है। एक और एग्जांपल लेते हैं, आई होप मैं आपको उसमें क्लियर कर पाऊँ, और एक एग्जाम क्वेश्चन मैं आपको दूंगी। तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसके लिए हम क्या करते हैं, एक छोटी सी स्ट्रिंग लेते हैं, मतलब मिनिमल टाइप की स्ट्रिंग लेते हैं, ठीक है, और उसी से प्रूव करने की कोशिश करेंगे कि ग्रामर हमारी एम्बिगुअस है। आप देखिएगा बड़ा बढ़िया सा लगेगा। तो मान लीजिए हम एक छोटी सी स्ट्रिंग ले रहे हैं कि आपका ये जो ग्रामर है ये एक स्ट्रिंग जनरेट कर रहा है और वो है ए बी, ठीक है। और मैं फिर से कह रही हूँ, मैं आपको किसी वीडियो में अगर आपको नहीं आ रहा होगा तो मैं आपको सिखा दूँगी कि कैसे स्ट्रिंग जनरेट की जाती है किसी ग्रामर से। और क्योंकि आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं तो मैं ये अज्यूम कर रही हूँ कि आपको ये आता होगा, तब आप ये सीखने आए हैं कि ग्रामर की एम्बिग्यूटी कैसे सीखी जाती है, right. Okay, so first way is S से हम आए, थोड़ा सा छोटा लिखती हूँ, एस से हम आए किस पे, ए पे, ठीक, क्योंकि यहाँ पे देखिए ए से ए पे भी जा सकते हैं, बी पे भी जा सकते हैं। ए एस से आए ए पे, उसके बाद ए से हमें डायरेक्ट ए बी जनरेट होके मिल रहा है, ठीक है, ए बी मिल गया, यही स्ट्रिंग जनरेट करनी थी, एक पार्स ट्री बन के तैयार हो गया है, ठीक है। अब दूसरे हिस्से पे आते हैं, एस से, अब हम एस से आए बी पे, सही रहेगा, एस से आते हैं बी पे, ठीक है। अब बी से हम क्या करें, बी से क्या जनरेट हो रहा है, ए बी बी, ए बी और बी, और बी से हमें नल भी मिल रहा है, तो ये वाले बी से हम क्या करेंगे, नल। देखिए क्या स्ट्रिंग जनरेट हो गई, ए बी, ठीक है। तो ये एक अलग पार्स ट्री है और ये एक अलग पार्स ट्री है, इस वजह से हम कह सकते हैं कि दिस Grammar Is Ambiguous. अब एक क्वेश्चन है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, छोटा सा है, इसको आपको खुद सॉल्व करना है और देखना है कि आंसर करना है कमेंट करके कि क्या ये ग्रामर एम्बिगुअस है या नहीं है। तो सबसे पहले आप एक स्ट्रिंग अज्यूम करेंगे, अज्यूम नहीं करना है, मतलब आपको वही स्ट्रिंग लेनी है जो इस ग्रामर से जनरेट हो रही हो, ठीक है। और उसके बाद आप चेक करेंगे कि क्या हम इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग के लिए टू डिफरेंट पार्स ट्री बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं। फाइन, तो आज के लिए इतना ही। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि कौन से क्वेश्चन हैं जिसमें आपको परेशानी होती है, ताकि मैं उनसे रिलेटेड वीडियो आपके लिए बना सकूँ। Thank you guys, thank you for watching, bye bye, ठीक।